सभी को मेरा नमस्कार। मैं मेरठ से ऋतु त्यागी। तो आज मैं अपनी कुछ कविताएँ आप लोगों को सुनाऊँगी। मैं सबसे पहले अपनी एक कविता है, आज उसने पहली बार जाना कि। आज उसने पहली बार जाना कि समय का अंदाज बदल गया है। उसकी थकी हुई आँखों से टपकते पानी ने अचानक घोषणा कर दी लंबे अवकाश पर जाने की। उसने अपने कंधों पर लटकते दर्द को एक मीठी सी झिड़की दी, पर वह जिद्दी बच्चे की तरह लटका रहा। उसकी त्वचा पर झुर्रियाँ कविताएँ लिखने लगी थी। वह समझ रही थी, वह समझ रही थी कि अब उसके भविष्य निधि खाते में उम्र की पूंजी कम हो रही है। वह समझ रही थी कि अब उसके भविष्य निधि खाते में उम्र की पूंजी कम हो रही है। आज मैंने उसे, आज मैंने उसे कांपते हुए हाथों से समय का पृष्ठ बदलते हुए देखा। आज मैंने उसे कांपते हुए हाथों से समय का पृष्ठ बदलते देखा। मैं अब दूसरी कविता सुना रही हूँ। वह औरत एक योद्धा है। सुनिए। सोते हुए भी उसके माथे पर जमा रखा है सलवटों ने अपना अड्डा। सोते हुए भी उसके माथे पर जमा रखा है सलवटों ने अपना अड्डा। वह सपनों के बीच में भी थक कर हो जाती है निढाल। वह सपनों के बीच में भी थक कर हो जाती है निढाल। ठीक इस वक्त वह अपने मन में चुभे हुए शब्दों को गटक रही है। ठीक इस वक्त वह अपने मन में चुभे हुए शब्दों को गटक रही है। गटक रही है तानों की कड़वाहट। गटक रही है तानों की कड़वाहट। वह औरत एक योद्धा है। वह औरत एक योद्धा है। दिन भर भी खटकर, दिन भर भी खटकर रात को लड़ने के लिए बचा लेती है थोड़ा गोला बारूद। दिन भर खटकर भी रात को लड़ने के लिए बचा लेती है थोड़ा गोला बारूद। कविता सुनाती हूँ। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। स्टेशन पर रुकी हुई ट्रेन की, स्टेशन पर रुकी हुई ट्रेन की खिड़की के पास बैठी हुई है एक स्त्री। स्टेशन पर रुकी हुई ट्रेन की खिड़की के पास बैठी हुई है एक स्त्री। संवार रही है अपने बालों को, संवार रही है अपने बालों को। स्टेशन पर खड़ा अधनंगा बच्चा, स्टेशन पर खड़ा अधनंगा बच्चा अपने मुंह में उंगली थामे एक टक देख रहा है उसको।
स्टेशन पर खड़ा अधनंगा बच्चा अपने मुंह में उंगली थामे एकटक देख रहा है उसको। स्त्री की आंखें दृश्य के भीतर प्रवेश करती हैं। स्त्री की आंखें दृश्य के भीतर प्रवेश करती हैं और उसकी, और ध्यान दीजिए, और उसकी हरी हंसी उड़कर चिपक जाती है ट्रेन की खिड़की पर। और उसकी हरी हंसी उड़कर चिपक जाती है ट्रेन की खिड़की पर। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, एक्सप्रेस कोई भी स्टेशन से छूटने वाली है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, dash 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 express station से छूटने वाली है। अब अगली कविता, छोटी लड़की टिमक रही है। देखिए, एक छोटी लड़की है, उसके पिता नहीं है, तो हमारे स्कूल में ही एक बच्ची है, तो मैंने उसके ऊपर ये कविता लिखी थी। छोटी लड़की टिमक रही है माँ की उंगली थामे। छोटी लड़की टिमक रही है, ध्यान दें, छोटी लड़की टिमक रही है माँ की उंगली थामे। छोटी लड़की गौरैया है, छोटी लड़की गौरैया है तो माँ एक वृक्ष। छोटी लड़की गौरैया है तो माँ एक वृक्ष, वह उसकी पत्तियाँ कुतरती है, वह उसकी पत्तियाँ कुतरती है। जब तब गिलहरी बनकर सरपट दौड़ती है, जब तब गिलहरी बनकर सरपट दौड़ती है। माँ की हर डाल पर चढ़ती है, माँ की हर डाल पर चढ़ती है, लिपटती है, झूलती है। छोटी लड़की होठों पर रखती है एक ताला, छोटी लड़की होठों पर रखती है एक ताला जो उसकी माँ ने उसके पैदा होने पर दिया था, जो उसकी माँ ने उसके पैदा होने पर दिया था। छोटी लड़की अब स्कूल जाती है। स्कूल अच्छा है, बहुत अच्छा है। वहाँ उसके पास एक बातूनी सहेली है, वहाँ उसके पास एक बातूनी सहेली है जो हरदम पिता की बात करती है। छोटी लड़की के पिता परिदृश्य से अनुपस्थित हैं। छोटी लड़की के पिता परिदृश्य से अनुपस्थित हैं। छोटी लड़की के पिता कैसे हैं? जैसे हैं, शायद हैं, नहीं हैं। पिता ज़रूरी हैं, शायद नहीं हैं, शायद ज़रूरी हैं। छोटी लड़की सब जैसी नहीं है। छोटी लड़की सब जैसी नहीं है, वह उदास रहती है। छोटी लड़की सब जैसी नहीं है, वह उदास रहती है। पिता को रात में, पिता को रात में अपनी मुट्ठी में बंद जुगनू के प्रकाश में ढूंढती है। फिर से ध्यान दें, पिता को रात में अपनी मुट्ठी में बंद जुगनू के प्रकाश में ढूंढती है।
और दिन में होठों के ताले की चाबी ढूंढती है, और दिन में होठों के ताले की चाबी ढूंढती है, पर चाबी का ठिकाना माँ के पास है, पर चाबी का ठिकाना माँ के पास है। छोटी लड़की सोचती है एक दिन माँ से मांग लेगी चाबी। छोटी लड़की सोचती है एक दिन माँ से मांग लेगी चाबी, पर माँ तो, पर माँ तो खुद ही भूल बैठी है अपने मुंह पर रखे ताले की चाबी। पर माँ तो खुद ही भूल बैठी है अपने मुंह पर रखे ताले की चाबी। अगली कविता, मैं रात के तीसरे पहर की नींद में था। मैं रात के तीसरे पहर की नींद में था जब उसने, मैं रात के तीसरे पहर की नींद में था जब उसने हमारे बीच की दशकों पुरानी बर्फ को किया। शायद वह मुझे ध्वस्त होने से बचा रही थी, शायद वह मुझे ध्वस्त होने से बचा रही थी। आगे देखें, याद रखना स्त्री, याद रखना स्त्री, याद रखना स्त्री गुमशुम गौरैया बनकर जीने से। याद रखना स्त्री गुमशुम गौरैया बनकर जीने से एक दिन गुमशुदा होने का खतरा बना ही रहता है। और गुमशुदा की पहचान पोस्टर पर ही अंकित रह जाती है, और गुमशुदा की पहचान पोस्टर पर ही अंकित होकर रह जाती है। व्यवस्था की महीन बुनावट को समझना, व्यवस्था की महीन बुनावट को समझना विरोध के लिए हमेशा प्रदर्शन की ज़रूरत नहीं होती, विरोध के लिए हमेशा प्रदर्शन की ज़रूरत नहीं होती। हर स्त्री की, मेरी कविता का शीर्षक है हर स्त्री की। मैं आज सुबह एक बच्चे से मिली, मैं आज सुबह एक बच्चे से मिली और तितली हो गई। मैं आज सुबह एक बच्चे से मिली और तितली हो गई। फिर छत पर कपड़े सुखाती एक स्त्री की पीठ पर जा बैठी। फिर छत पर कपड़े सुखाती एक स्त्री की पीठ पर जा बैठी। पंख और रंग हर स्त्री की पीठ पर होने चाहिए। पंख और रंग हर स्त्री की पीठ पर होने चाहिए। आगे देखें, आदतें तो सिर्फ, कविता का शीर्षक है आदतें तो सिर्फ। तुमसे पहली बार मिलने पर मुझे लगा कि हमें फिर से मिलना चाहिए। तुमसे पहली बार मिलने पर मुझे लगा कि हमें फिर से मिलना चाहिए। और अंतिम बार जब मिले, और अंतिम बार जब मिले तब लगा, और अंतिम बार जब मिले तब लगा कि मिलने की उत्कंठा में ही, कि मिलने की उत्कंठा में ही आकर्षण है।
और अंतिम बार जब मिले तब लगा मिलने की उत्कंठा में ही आकर्षण है। आदतें तो सिर्फ, आदतें तो सिर्फ सहूलियत का मसला होती हैं। आदतें तो सिर्फ सहूलियत का मसला होती हैं। आगे देखें, थोड़े कम हवा पानी के साथ। युद्ध का तो कोई प्रश्न ही नहीं है प्रिय, युद्ध का तो कोई प्रश्न ही नहीं है प्रिय, संधि की इतनी अनूठी गणन के बाद। ध्यान दीजिए, युद्ध का तो कोई प्रश्न ही नहीं है प्रिय, संधि की इतनी अनूठी गणन के बाद, बस तुम्हें मेरे तयशुदा क्षेत्र में मेरे हिस्से आए, मेरे तयशुदा क्षेत्र में मेरे हिस्से आए, थोड़े कम हवा पानी के साथ, थोड़े कम हवा पानी के साथ हंसकर काटना होगा समय, थोड़े कम हवा पानी के साथ हंसकर काटना होगा समय। आगे देखें, एक बच्चा, आ, बच्चा और मतलब ये स्कूल, क्योंकि मैं एक अध्यापिका हूँ तो बच्चे मेरे एक, आपसे ताकत कह लीजिए इसको, और जहाँ भी बच्चे दिखते हैं मन में कुछ ऐसा उठता है कि उन्हें बड़ी बारीकी से देखने लगती हूँ, तो उनके ऊपर देखिए। एक बच्चा अपनी आँखों की झिझक को, एक बच्चा अपनी आँखों की झिझक को अभी अभी इरेजर से मिटाकर, एक बच्चा अपनी आँखों की झिझक को अभी अभी इरेजर से मिटाकर भविष्य के वितान पर कुछ मनोरम अनूठी आकृतियाँ, भविष्य के वितान पर कुछ मनोरम अनूठी आकृतियाँ उकेर रहा है। फिर से ध्यान दीजिए, एक बच्चा अपनी आँखों की झिझक को अभी अभी इरेजर से मिटाकर भविष्य के वितान पर कुछ मनोरम अनूठी आकृतियाँ उकेर रहा है, जिसे हमने, ध्यान दें, जिसे हमने अपनी कुंठाओं की पेंसिल से, जिसे हमने अपनी कुंठाओं की पेंसिल से कुरूप बना दिया था, जिसे हमने अपने कुंठाओं की पेंसिल से कुरूप बना दिया था। रोज़ टहलता है वह बच्चा, रोज़ टहलता है वह बच्चा आसमान के फर्श पर नंगे पाँव, रोज़ टहलता है वह बच्चा आसमान के फर्श पर नंगे पाँव, सितारों को सुनाता है नैसर्गिक कथाएँ, सितारों को सुनाता है नैसर्गिक कथाएँ उसके कमरे की खिड़की पर, उसके कमरे की खिड़की पर ईयरफोन लगाकर कभी सुनना। उसके कमरे की खिड़की पर ईयरफोन लगाकर कभी सुनना, चाँद से वायलिन की कोई फरमाइशी धुन, चाँद से वायलिन की कोई फरमाइशी धुन। आगे देखें, प्रेम में होने के लिए, प्रेम में होने के लिए तुम्हें स्त्री होना होगा। प्रेम में होने के लिए तुम्हें स्त्री होना होगा, टूट कर भी जुड़ने की कला में निष्णात, टूट कर भी जुड़ने की कला में निष्णात, एक तरल स्वर के लिए, एक तरल स्वर के लिए तपती उम्र तक का इंतज़ार, एक तरल स्वर के लिए तपती उम्र तक का इंतज़ार सह सकोगे, सह सकोगे प्रेम में अप्राप्यता का दंश, सह सकोगे प्रेम में अप्राप्यता का दंश। आगे देखें, एक अबोध कविता। उसके अंदर की उफनती लड़की घुप अंधेरे में, उसके अंदर की उफनती लड़की घुप अंधेरे में अपनी दबी हुई सांसों की, उसके अंदर की उफनती लड़की घुप अंधेरे में अपनी दबी हुई सांसों की निर्विघ्न यात्रा के लिए ढूंढ रही है दरवाजे की झिर्रियाँ। अपनी दबी हुई सांसों की निर्विघ्न यात्रा के लिए ढूंढ रही है दरवाजे की झिर्रियाँ। और एक अबोध कविता, और एक अबोध कविता अपने मुलायम पंख फैलाकर मंडरा रही है चमकीले आकाश में। ध्यान दीजिए, और एक अबोध कविता अपने मुलायम पंख फैलाकर मंडरा रही है चमकीले आकाश में। आगे देखें, धूप, एक छोटी सी कविता है। धूप अचानक खिलखिलाकर खरगोश की तरह, अचानक खिलखिलाकर खरगोश की तरह उछलती है धूप, अचानक खिलखिलाकर खरगोश की तरह उछलती है धूप और खुली रेत पर बिछ जाती है, और खुली रेत पर बिछ जाती है उसकी दूधिया हँसी, और खुली रेत पर बिछ जाती है उसकी दूधिया हँसी। आगे देखें, ये छोटी छोटी कविताएँ हैं।
भीतर की मनुष्यता। भीतर की मनुष्यता से अब वह बाहर था। भीतर की मनुष्यता से अब वह बाहर था, चुपचाप खामोश। भीतर की मनुष्यता से अब वह बाहर था, चुपचाप खामोश। बिना चेहरे वाले लोगों की तरह, बिना चेहरे वाले लोगों की तरह वह भीड़ के कंधों पर अपना सिर टिकाकर, बिना चेहरे वाले लोगों की तरह वह भीड़ के कंधों पर अपना सिर टिकाकर भविष्य के समस्त दस्तावेज, भविष्य के समस्त दस्तावेज हवा की ठंडी हथेलियों में रख चुका था। भविष्य के समस्त दस्तावेज हवा की ठंडी हथेलियों में रख चुका था। आगे देखें, अभिव्यक्ति का स्वभाव। अभिव्यक्ति का स्वभाव। कुछ अपने जैसे ही टर्रा रहे हैं दिन भर के किस्से। कुछ अपने जैसे ही टर्रा रहे हैं दिन भर के किस्से। एक कौवा फटकार रहा है अपने पंख। एक कौवा फटकार रहा है अपने पंख। ध्यान दें, अभिव्यक्ति का स्वभाव बदल रहा है। अभिव्यक्ति का स्वभाव बदल रहा है। बागी तारे। रात के किनारे पर ठिठका चाँद हैरान है। रात के एक किनारे पर ठिठका चाँद हैरान है। कुछ बागी तारे हवा में घोल रहे हैं राख। कुछ बागी तारे हवा में घोल रहे हैं राख। गहरी हाफती चांदनी, गहरी हाफती चांदनी आसमान ओढ़कर सो रही है। गहरी हाफती चांदनी आसमान ओढ़कर सो रही है। एक गिलहरी। आज एक गिलहरी ने मुझे रहस्यमयी दृष्टि से देखा। आज एक गिलहरी ने मुझे रहस्यमयी दृष्टि से देखा और भाग गई। ध्यान दीजिए, आज एक गिलहरी ने मुझे रहस्यमयी दृष्टि से देखा और भाग गई। वह वह बेहद समझदार थी। वह बेहद समझदार थी। मैं उस समय, मैं उस समय बच्चों को क्रिया समझा रही थी। मैं उस समय बच्चों को क्रिया समझा रही थी। एक लड़की, एक लड़की को नाचना था बारिश में। एक लड़की को नाचना था बारिश में, पर उसके हिस्से आई चटक धूप। एक लड़की को नाचना था बारिश में, पर उसके हिस्से आई चटक धूप। वह भूल गई नाचना, वह भूल गई नाचना।
अब वह सनस्क्रीन लोशन लगाती है और अपनी त्वचा को देखकर मुस्कुराती है। अब वह सनस्क्रीन लोशन लगाती है और अपनी त्वचा को देखकर मुस्कुराती। आगे देखिए, समग्रता में बचा लेना खुद को समग्रता में, बचा लेना खुद को समग्रता में, आधा तिहाई चौथाई के, ध्यान दीजिए, बचा लेना खुद को समग्रता में आधा तिहाई चौथाई की तसल्ली के शिल्प में नहीं। आधा तिहाई चौथाई की तसल्ली के शिल्प में नहीं। छोटी छोटी कविताएँ हैं। सरकारी रजिस्टर में दर्ज, सरकारी रजिस्टर में दर्ज प्रार्थनाएँ लंबे अवकाश पर चली जाती हैं। सरकारी रजिस्टर में दर्ज प्रार्थनाएँ लंबे अवकाश पर चली जाती हैं। समय विनम्र था, समय विनम्र था उसने मेरे, समय विनम्र था उसने मेरे हर दुख को अपनी पीठ के पीछे धकेल दिया। समय विनम्र था उसने मेरे हर दुख को अपनी पीठ के पीछे धकेल दिया। एक पुराना, एक पुराना खोया हुआ शहर मुझे अचानक मिला। एक पुराना खोया हुआ शहर मुझे अचानक मिला। अब ध्यान दीजिए आप, वह बड़ा होकर भी थोड़ा सिकुड़ गया था। वह बड़ा होकर भी थोड़ा सिकुड़ गया था। मतवाली हँसी, देखिए, उसकी मतवाली हँसी खनक कर हवा में बिखर गई। उसकी मतवाली हँसी खनक कर हवा में बिखर गई। आँखों की सामाजिक भाषा में, आँखों की सामाजिक भाषा में संकेतों के कुछ अभिनव प्रयोगों का जन्म हुआ। आँखों की सामाजिक भाषा में संकेतों के कुछ अभिनव प्रयोगों का जन्म हुआ। अचंभा, आपको शायद विश्वास न हो पर कुछ लोग भाग निकले। आपको शायद विश्वास न हो पर कुछ लोग भाग निकले जो जीने की हड़बड़ी में थे। आपको शायद विश्वास न हो पर कुछ लोग भाग निकले जो जीने की हड़बड़ी में थे, और जो रुके थे, और जो रुके थे उनके पास जीने का कोई अचंभा नहीं था, और जो रुके थे उनके पास जीने का कोई अचंभा नहीं था।
देखिए, एक अगली कविता देखिए। मेरी उपस्थिति को एक दिन परखा जाने लगा। मेरी उपस्थिति को एक दिन परखा जाने लगा, मेरे शब्दों पर टिका दी गई उंगली। मेरी उपस्थिति को एक दिन परखा जाने लगा, मेरे शब्दों पर टिका दी गई उंगली। मैं अब चाक पर थी, मैं अब चाक पर थी, सामाजिक आकृति की गणन से पहले, सामाजिक आकृति की गणन से पहले मैं भर भरा कर, ध्यान दीजिए, मैं अब चाक पर थी, सामाजिक आकृति की गणन से पहले मैं भर भरा कर चाक की सीमा को अतिक्रमित कर चुकी थी। मैं भर भरा कर चाक की सीमा को अतिक्रमित कर चुकी थी। मिट्टी में मिलकर मुझे फिर से उगना था, मिट्टी में मिलकर मुझे फिर से उगना था, पर हद है मेरी भी, पर हद है मेरी भी, उगकर भी मुझे किसी के तलवों में चुभना नहीं आया। पर हद है मेरी, उगकर भी मुझे किसी के तलवों में चुभना नहीं आया। आगे देखें, पतंग की तरह उड़ रही हैं प्रार्थनाएँ। आकाश में पतंग की तरह उड़ रही हैं प्रार्थनाएँ। आकाश में पतंग की तरह उड़ रही हैं प्रार्थनाएँ। सबके कोष्ठक में दर्ज है, सबके कोष्ठक में दर्ज है प्रार्थी का नाम। फिर से ध्यान दें, आकाश में पतंग की तरह उड़ रही हैं प्रार्थनाएँ, सबके कोष्ठक में दर्ज है प्रार्थी का नाम। चिड़िया इनकी भाषा समझती हैं, चिड़िया इनकी भाषा समझती हैं, वो कभी पुकारती नहीं इन प्रार्थियों के नाम। चिड़िया इनकी भाषा समझती हैं और वो कभी नहीं पुकारती इन प्रार्थियों के नाम। ये दुनिया के सबसे दुखी लोग हैं। ध्यान दीजिए, ये दुनिया के सबसे दुखी लोग हैं। प्रार्थनाएँ इन्हें दरकने से बचाती हैं, प्रार्थनाएँ इन्हें दरकने से बचाती हैं। आगे देखें, चलिए छोटी छोटी कविताएँ हैं बिना शीर्षक की, आप देखें। हाँ देखिए, हम्म, मैं बनूँगी नाव तो तुम पानी बन जाना। मैं बनूँगी नाव तो तुम पानी बन जाना। मैं तैरना चाहती हूँ तुम में। मैं बनूँगी नाव तो तुम पानी बन जाना। मैं तैरना चाहती हूँ तुम में। छोटी छोटी कविताएँ हैं और बिना शीर्षक की हैं। क्या नदी भी आत्महत्या करती है भला? क्या नदी भी आत्महत्या करती है भला? करती है। कभी कभी सभ्यता के पुल से। करती है कभी कभी सभ्यता के पुल से। आगे देखें। वह अभी निहायत बच्चा है। वह अभी निहायत बच्चा है, अश्रुओं में भी ढूंढ लेता है नमक। वह अभी निहायत बच्चा है, अश्रुओं में भी ढूंढ लेता है नमक। औंधे पड़े शहर की पीठ पर, औंधे पड़े शहर की पीठ पर गिरती है एक गेंद। ध्यान दें। औंधे पड़े शहर की पीठ पर गिरती है एक गेंद, एक बच्चे की हँसी टप से उछलती है। एक बच्चे की हँसी टप से उछलती है। ऐतराज मत करो उसके सलीके पर, ऐतराज मत करो उसके सलीके पर, उसमें अभी मानुष की सी बात है। ऐतराज मत करो उसके सलीके पर, उसमें अभी मानुष की सी बात है। देखिए, इतना भी मुश्किल नहीं है सच का साथ, इतना भी मुश्किल नहीं है सच का साथ, बस बस दिल धड़कना चाहिए। इतना भी मुश्किल नहीं है सच का साथ, बस दिल धड़कना चाहिए। आगे देखें। हरी घास सिर उठाने लगी है, हरी घास सिर उठाने लगी है, देखो। ध्यान दें, हरी घास सिर उठाने लगी है, देखो जीवन उधरमुखी है, देखो जीवन उधरमुखी है। एक कविता फड़फड़ाते हुए खोलती है अपने डैने, एक कविता फड़फड़ाते हुए खोलती है अपने डैने, सारी दुनिया गौर से देखती है उसे, सारी दुनिया गौर से देखती है उसे। आगे देखें। घबराओ मत बच्चे, घबराओ मत बच्चे, मुझे यकीन है, घबराओ मत बच्चे, मुझे यकीन है तुम्हारी पेंसिल की नोक पर। घबराओ मत बच्चे, मुझे यकीन है तुम्हारी पेंसिल की नोक पर, मुझे सच में यकीन है तुम्हारे बस्ते में रखी खूबसूरत दुनिया पर, मुझे सच में यकीन है तुम्हारे बस्ते में रखी खूबसूरत दुनिया पर।
आगे देखें, दीमकें जुड़ी, जुटी हैं, दीमकें जुटी हैं अपने काम में निष्ठा से, दीमकें जुटी हैं अपने काम में निष्ठा से। ध्यान दें अब, निश्चित ही दुनिया हिलेगी, निश्चित ही दुनिया हिलेगी। एक पत्थर पर किसी ने लिखा पानी, एक पत्थर पर किसी ने लिखा पानी, झरना फूट पड़ा। एक पत्थर पर किसी ने लिखा पानी, झरना फूट पड़ा। मेरे भीतर एक हरा भरा पेड़ है, मेरे भीतर एक हरा भरा पेड़ है, आह मैंने उसे सभ्य होने से बचा लिया, आह मैंने सब उसे सभ्य होने से बचा लिया। आगे देखिए, कभी सोती हुई स्त्री को मत जगाना, कभी सोती हुई स्त्री को मत जगाना, कई रत जगों की किरचें, कई रत जगों की किरचें अभी भी उसकी पलकों में कहीं दबी हैं, कई रत जगों की किरचें अभी भी उसकी पलकों में कहीं दबी हैं। प्रेमिका की आंखों में ठहरे सपनीले पानी की तरह गुलाबी चिट्ठी थी वो, प्रेमिका की आंखों में ठहरे सपनीले पानी की तरह गुलाबी चिट्ठी थी वो। अब जिनके जवाब, अब जिनके जवाब नीली रातों में अक्सर, अब जिनके जवाब नीली रातों में अक्सर वह खारे पानी से दिया करता था, अब जिनके जवाब नीली रातों में अक्सर वह खारे पानी से दिया करता। पुराने दौर के गीत के साथ उनका सफ़र समाप्त हुआ, पुराने दौर के एक गीत के साथ उनका सफ़र समाप्त हुआ। आंखें अब पानी थी, आंखें अब पानी थी। अब ध्यान दें, प्यार की वजह कितनी मामूली होती है ना, प्यार की वजह कितनी मामूली होती है ना। चुप चुप रोती है हवा, चुप चुप रोती है हवा, शहर धुआं धुआं है, शहर धुआं धुआं है। कमरे की दीवारों में धंसा बच्चा कागज़ पर लिखता है अपना नाम, कमरे की दीवारों में धंसा बच्चा कागज़ पर लिखता है अपना नाम। अभी अभी कागज़ खिड़की से कूदा है, अभी अभी कागज़ खिड़की से कूदा है, कागज़ के पैरों में अटकी है पतंग, कागज़ के पैरों में अटकी है पतंग, और बच्चा अटका है दीवारों में, और बच्चा अटका है दीवारों में।
पत्तों पर प्यार की चिट्ठियाँ मत लिखना, पत्तों पर प्यार की चिट्ठियाँ मत लिखना, बारिशें शरारतें भी करती हैं। पत्तों पर प्यार की चिट्ठियाँ मत लिखना, बारिशें शरारतें भी करती हैं। लड़की पलट रही है किसी पृष्ठ की तरह, लड़की पलट रही है किसी पृष्ठ की तरह, लड़का बस किताब हो जाना चाहता है, लड़का बस किताब हो जाना चाहता है। का शुक्रिया और जन सरोकार मंच का भी शुक्रिया जिन्होंने मुझे यहाँ पर आमंत्रित किया। चलिए फिर कभी मिलेंगे। नमस्कार सभी को, शुभ दिवस।